अलावा पटवारी को जिला प्रशासन द्वारा गत दिवस बिना कारण बताओ नोटिस के निलंबित कर दिया गया। इस निर्णय का जिला कांग्रेस कमेटी घोर निंदा करती है। प्रेस वार्ता के माध्यम से जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष महेश पटेल ने बताया कि यदि जिला प्रशासन अलावा को शीघ्र बहाल नहीं करेगी तो जिला कांग्रेस कमेटी 23 जुलाई को कलेक्टर कार्यालय का घेराव करेगी।
कल जो जोबट एसडीएम ने जो पटवारी नीलेश अलावा जी का आदिवासी समाज का है हमारा, जो निलंबित का आदेश निकाला है, जो नेमावर में करीब 5 बच्चे और माता की जो हत्या करके जो गाड़ दी गई थी, उस आंदोलन में वहाँ गए थे। और मानपुर में भी उस रोज संडे था, वहाँ पे एक जहरीली गैस जो वहाँ के दबंग नेता द्वारा कर रहे थे, तो वहाँ आदिवासी समाज और जयस के लोग सभी हजारों लोग गए थे और नेवार में भी हजारों लोग गए थे। सभी प्रदेश के हमारे कर्मचारी गए थे, जयस के कार्यकर्ता गए थे, सभी लोग कार्यकर्ता गए थे। एक संविधान में बोलने का सबका अधिकार है और सबका करने का है, लेकिन जो जोबट एसडीएम ने जो निलंबित किया है बिल्कुल गलत किया है। इसके हम बिल्कुल सोमवार को जन आंदोलन करेंगे, कलेक्टर का घेराव करेंगे, क्योंकि संविधान में सबका बोलने का अधिकार है और बोलने का अधिकार है। एक आदिवासी की आवाज दबाई जा रही है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। सरकार ये चाहते कि आदिवासियों का शोषण हो और जो हमारे जो वरिष्ठ लोग, समाज के लोग, कई नेता लोग जो आवाज उठा रहे, उनको ये सस्पेंड करना, कभी निलंबित करना के माध्यम से कि आवाज दबाने की कोशिश कर रहे, लेकिन हम कभी आवाज नहीं दबने देंगे। और जो हमारे आदिवासियों के साथ अगर अत्याचार होएगा तो चाहे जो भी हो जाए, चाहे जो भी हो जाए, तो हम इसके लिए भी लड़ाई लड़ेंगे। क्योंकि जो नितेश अलावा जी के साथ जो एसडीएम ने किया है, जो कि एसडीएम है वहां का जोबट का आईएएस है और वो केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल का दामाद है, और ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के दबाव में निलंबित किया है। एक तरफ से मुख्यमंत्री कहता है कि हम आदिवासियों का वो कर रहे हैं और दूसरी तरफ ये शोषण किया जा रहा है आदिवासियों के साथ। तो ये आने वाले समय में इनको हम सबक सिखाएंगे। अगर मुख्यमंत्री 23 तारीख को अगर भाभरा आते तो पूरे जिले के आदिवासी समाज के लोग और सभी लोग अगर ये नीलेश अलावा को तत्काल वो नहीं किया बहाल, तो हम 23 को करेंगे और सोमवार को भी करेंगे। और जो एसडीएम जोबट का है, अभी उपचुनाव आने वाले हैं, तो मैं चुनाव आयोग से मांग करता हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल का दामाद है, तो इसको तत्काल हटाया जाए और यहाँ जिले में कलेक्टर को भी हटाया जाए, एसपी को भी हटाया जाए, ताकि जिले में अराजकता ज्यादा फैल रही है, जो कि पूरा प्रशासन भारतीय जनता पार्टी के दबाव में है। तो हम इसका चुनाव आयोग को भी हम शिकायत करेंगे ताकि जिले में निष्पक्ष चुनाव हो और निष्पक्ष काम हो, क्योंकि यहाँ भारतीय जनता पार्टी के दबाव में आए दिन कुछ न कुछ आदिवासियों पे अत्याचार हो रहा है, तो कोई ध्यान नहीं दे रहा है। तो हम सब चुनाव आयोग के पास जाएंगे और सभी लोग मिलके हम इनकी शिकायत करेंगे ताकि यहाँ आदिवासियों को अत्याचार ना हो। और अगर ये नितेश अलावा का अगर नहीं हुआ तो हम सोमवार को कलेक्ट्रेट का घेराव करेंगे। और मेरा इतना ही कहना है।